नमस्कार दोस्तों, आज की video में मैं आपको समझाने वाला हूं, बहुत ही सिंपल और साधारण भाषा में समझाने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपना पासपोर्ट ऑनलाइन कर सकते हैं। पासपोर्ट ऑनलाइन करने के लिए सबसे पहले हमको ऑफिशियल website पे आ जाना है। दोस्तों, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाके आप इस पेज पे आ सकते हैं। तो ये पेज खुलने के बाद आपको यहाँ देखिए लिख के आ रहा है न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन खुल के आ जाते हैं। तो यहाँ पे आपको देखिए ऊपर लिख के आ रहा है ऑप्शन CPV Delhi, इस वाले ऑप्शन को छोड़ देना। यहाँ passport ऑफिस लिखा हुआ है, इस पर आपको टिक कर देना। टिक करने के बाद यहाँ पे देखिए passport ऑफिस में जो भी आपकी रीजनल passport ऑफिस होगी उसको आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप अपना नाम डाल देंगे। नाम डालने के बाद उसके बाद अगर आपका सरनेम है तो सरनेम यहाँ पे डाल देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद यहाँ पे आपको एक ईमेल आईडी डालना है जो आपके मोबाइल में प्रेजेंट टाइम में हो, वही ईमेल आईडी, क्योंकि उस पर एक लिंक जाएगा, उस लिंक को आपको एक्टिवेट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूरा पूछ रहा है do you want your login ID to same as email ID, तो यहाँ पे आपको नो कर देना। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन आईडी लिखना। लॉगिन आईडी मैं आपको बता दे रहा हूँ किस तरीके से आप यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए इस तरीके से। उसके बाद यहाँ देखिए चेक अवेलेबिलिटी, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, अगर देखिए यहाँ पे दिखा रहा है कि लॉगिन आईडी not available, तो यहाँ पे आप कोई दूसरा नंबर बढ़ा के वापस इसको आप चेक करेंगे। अगर ये आईडी यहाँ पे अवेलेबल है तो यहाँ पे देखिए ये आईडी यहाँ पे दिखा रहा है ना लॉगिन आईडी is available. उसके बाद आपको यहाँ पे एक पासवर्ड बना लेना। यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड मांग रहा है, वही पासवर्ड आपको यहाँ पे डाल देना। दोस्तों ये वाली आईडी और यहाँ पे पासवर्ड आपको कहीं पे लिख के रख लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछ रहा है हिंट क्वेश्चन, यहाँ पे कोई भी एक डाल दीजिएगा। यहाँ पे सिटी का नाम जो भी आपके होगा। नीचे जाने के बाद देखिए यहाँ पे आपको ये वाला कैप्चा कोड डाल देना। उसके बाद रजिस्टर्ड पे क्लिक कर देना। जैसे आप रजिस्टर्ड पे क्लिक करते हैं तो आपकी जो मेल आईडी है उस पर एक लिंक जाएगा। लिंक पहुंचने के बाद आपको उसको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद वहाँ पे जो हमने यहाँ पे लॉगिन आईडी थी वही आईडी डाल के आप उसको सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे आना है, होम पेज पे आना। उसके बाद यहाँ पे देखिए यूज़र लॉगिन लिखा हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आईडी डाल देना। आईडी डालने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा कोड डाल देना। डालने के बाद यहाँ लॉगिन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ पहला व्यू सेव वाला, उसके बाद यहाँ नीचे लिखा हुआ है दूसरा number apply for fresh passport reissue, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है अल्टरनेटिव, इसके नीचे आप आएंगे तो यहाँ पे देखिए click here to fill the application online form, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फ्रेश वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद नॉर्मल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे छत्तीस पेज इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से पूछ रहा है आपका नाम, तो आपके आधार पर जो नाम कार्ड होगा वही आप इस पर डाल देंगे। अगर आपका सरनेम कोई है तो यहाँ पे डाल देंगे।
उसके बाद यहाँ आपसे पूछ रहा है जेंडर, यहाँ पे जो भी आप मेल मेल फीमेल है उसको सिलेक्ट कर दीजिएगा। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए पूछ रहा है you have been no other name, अगर आपका कोई अदर नेम है तो उसको यस कर दीजिएगा, अदरवाइज नो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद बात करें यहाँ पे अगर आपका पहले से passport बना उसको चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे हमको नो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देना। उसके नीचे आप आएंगे तो यहाँ पे देखिए पूछ रहा है is your place of birth out of India, अगर आप इंडिया के बाहर पैदा हुए हैं तो यहाँ पे यस कर दीजिएगा, अदरवाइज नो कर दीजिएगा। प्लेस ऑफ बर्थ, यहाँ पे आप किस जगह पे आपका बर्थ हुआ है, किस जन्म हुआ है, वहाँ पे आप डाल देंगे उस जगह का नाम। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे नीचे आके डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ पे आप अपना मैरिटल स्टेटस यानी मैरिड हैं कि अनमैरिड, यहाँ से आपको चूज़ कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सिटीजन ऑफ इंडिया बाई, यहाँ पे आपको बाई बर्थ यानी आप पैदा इंडिया में हुए, यहाँ पे इस क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ पे पैन कार्ड मांग रहा है, आपके पास पैन कार्ड है तो डाल दीजिएगा, अदरवाइज छोड़ सकते हैं। यहाँ पे वोटर आईडी है वो भी अगर चाहें तो डाल सकते हैं, अदरवाइज छोड़ सकते हैं। अब बात करें यहाँ एम्प्लॉयमेंट की, यहाँ पे अगर आप सर्विस करते हैं, कोई जॉब करते हैं तो यहाँ पे आप उसको डाल सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पे not employed इस पर क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ आपसे पूछ रहा है कि आपके घर में कोई यहाँ पे गवर्नमेंट सर्वेंट है तो इसको नो कर दीजिएगा। और यहाँ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, यहाँ पे आप यहाँ पे 10 पास हैं तो 10 लिख दीजिएगा, 7 पास हैं या उससे कम है तो यहाँ पे ग्रेजुएट हैं तो इसमें यहाँ पे इस हिसाब से आप दर्शा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है आपसे इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आपको छोड़ देना, ये ऑटोमेटिक जैसे आप क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करेंगे तो ये ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है। उसके बाद बात करें विजुअल मार्क की तो यहाँ पे इसको आप छोड़ सकते हैं, यहाँ पे आप अपना आधार नंबर है तो डाल सकते हैं, अदरवाइज इसको भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको टिक कर देना I agree वाले ऑप्शन पे, इसको यस करके उसके बाद यहाँ पे सेव कर देना है। सेव करने के बाद फिर वापस यहाँ पे यस कर देना, यस करने के बाद यहाँ नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना आपको। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने यहाँ पे देखिए मांग रहा है फैमिली डिटेल्स, ये वाला ऑप्शन खुल के आएगा। यहाँ पे आपको अपने पिता का नाम डाल देना है, नीचे यहाँ पे आपको अपने माता का नाम डाल देना। उसके बाद यहाँ पे लीगल गार्जियन, इसको आप छोड़ भी सकते हैं और रख भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ सेव बाय डिटेल, उसके बाद देखिए अगला पेज जब खुलेगा यहाँ पे लिखा हुआ है पेरेंट्स रेसिडेंटल एड्रेस, यहाँ पे आपको अपने गांव का नाम लिख देना, अपना कंप्लीट एड्रेस लिख देना। उसके बाद यहाँ पे आपको विलेज टाउन सिटी का नाम लिख देना। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना प्रदेश सेलेक्ट कर लेना, आप किस प्रदेश से बिलोंग करते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जिला सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे आपको अपना पुलिस स्टेशन, जो भी आपका पुलिस स्टेशन होगा उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे आपका एरिया कोड है उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद टेलीफोन नंबर वाले ऑप्शन को यहाँ पे आप छोड़ सकते हैं। नीचे आपका देखिए यहाँ पे हमारा ईमेल आईडी, यहाँ पे जो ईमेल आईडी आपने उसमें डाला था वही ईमेल आईडी यहाँ पे डाल दीजिएगा, रजिस्ट्रेशन करते समय जो डाले थे। उसके बाद यहाँ पे नो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सेव माई डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर वापस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपसे एग्री करेगा, इसको आपको ओके कर देना, वापस फिर ओके कर देना। ओके करने के बाद आपसे देखिए इमरजेंसी कॉन्टैक्ट का यहाँ पे ऑप्शन खुल रहा है। यहाँ पे आप किसी अपने घर वाले का या किसी दोस्त का नाम डाल सकते हैं और यहाँ पे उसका मोबाइल डालने के बाद यहाँ पे सेव माई डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद वापस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपसे देखिए अगला पेज खुल के यहाँ पे आइडेंटिटी सर्टिफिकेट पासपोर्ट डिटेल्स यहाँ पे मांग रहा है। तो यहाँ पे अगर एक आपके पास पहले से कोई पासपोर्ट बना हुआ है तो आप उसकी डिटेल्स यहाँ पे दे सकते हैं, अगर अवेलेबल है, नहीं है तो यहाँ पे डिटेल्स not available इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि इससे पहले आपने कोई पासपोर्ट इशू किया था तो यहाँ पे यस कर दीजिएगा, अगर नहीं किया तो यहाँ पे नो कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ सेव माई डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए, वापस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए यहाँ पे अदर डिटेल्स वाला ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे जितने भी ऑप्शन आ रहे हैं सब पे यहाँ पे आपको नो कर देना है। जितने भी ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं सबको आपको नो कर देना है। यहाँ पे फिर आपको सेव माई डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, वापस यहाँ नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे जांच लेना, देखिए यहाँ पे आपका खुल के आ रहा है, यहाँ पे आपको जांच लेना है कि सारी चीज़ें हमारी सही है कि नहीं। अगर कुछ यहाँ पे दिक्कत हो आप यहाँ पे फिर से देखिए प्रीव्यू पे जाके, प्रीवियस पे जाके इसको आप सुधार कर सकते हैं। उसके बाद आपको अगर सारी चीज़ें आपकी सही हैं तो यहाँ नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन वाला ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आपको देखिए प्रूफ ऑफ बर्थ, यहाँ से आप बर्थ सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे आधार कार्ड, ई आधार, और यहाँ पे अगर आप यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन है, कोई एक यहाँ पे बर्थ सर्टिफिकेट है, बहुत सारी चीज़ें, कोई एक आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए प्लेस के सामने यहाँ पे आपका जगह का नाम मांग रहा है कि आप किस जगह से बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पे आप अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे I agree वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टर्म कंडीशन को इसको टिक कर देना। उसके बाद यहाँ पे सेव माई डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। वापस यहाँ पे देखिए आप इसका प्रीव्यू यहाँ पे देख सकते हैं। इस तरीके से आप प्रीव्यू यहाँ पे मिला सकते हैं। मिलाने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको क्लोज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट फॉर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने देखिए यहाँ पे ये सक्सेसफुली का ऑप्शन आ रहा है। अब बात करें यहाँ पे पे वाले ऑप्शन की, यहाँ पे आप किस तरीके से अपना पेमेंट करके इसका अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आएगा। तो आपको सिंपल से यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे टिक करना है। टिक करने के बाद यहाँ देखिए पेमेंट एंड अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टिक करना है और यहाँ पे पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए पहले वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे शेड्यूल का देखिए फिर यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद फिर आपको नीचे जाना, नीचे जाने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है आपको देखिए सिलेक्ट लोकेशन, यहाँ पे आपको लोकेशन सेलेक्ट करना है कि कहाँ से आपको डेट लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा कोड डाल देना है। यहाँ नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद देखिए आपसे यहाँ पूछ रहा है, सारी डिटेल्स आपकी यहाँ पे आ गई। अब यहाँ पे पूछ रहा है आपसे किस डेट में आपको अपॉइंटमेंट लेना, तो यहाँ पे जो डेट खाली है दिख रहा है, इस किस डेट में आपको लेना उस वाले डेट को आप यहाँ पे सिलेक्ट कर दीजिएगा। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे पे एंड बुक अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपसे कंडीशन मांग रहा है, इस पर आपको सिलेक्ट कर देना है। जैसे आप इस पर सिलेक्ट करते हैं तो आपका यहाँ पे पेमेंट का मोड ऑप्शन खुल जाएगा, पेमेंट मोड का ऑप्शन यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे देखिए नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं, डेबिट कार्ड से, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो यहाँ पे मैं यूपीआई से पे करने वाला हूँ। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने देखिए यहाँ पे नीचे आएंगे, सारी डिटेल्स आने के बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आ रहा है वीपीए का, एक यहाँ पे क्यूआर कोड का ऑप्शन आ रहा है। इस वाले ऑप्शन पे आपको टिक कर देना। जैसे आप इस पे टिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे देखिए एक बार कोड वाला ऑप्शन जनरेट होगा। बार कोड जनरेट होने के बाद आप यहाँ से अपने गूगल पे या फ़ोन पे के स्कैनर से आप यहाँ पे यहाँ पे उसको पे कर देंगे। पे करने के बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ कलेक्ट रिक्वेस्ट इंटिएट सक्सेसफुली, यहाँ पे ये वाला ऑप्शन आपको दिख जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा टाइम देने के बाद आपको यहाँ पे नीचे देखिए लिखा हुआ है this transaction request will be तीन मिनट। यहाँ पे तीन मिनट के अंदर मैं आपको यहाँ पे सेंड कर देना। उसके बाद थोड़ा टाइम के बाद आपका देखिए यहाँ पे आ गया your transaction status is successful, इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको यहाँ देखिए click here to return the passport सेवा, इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर ये पेज खुल के आएगा। फिर वापस से आपको यहाँ लॉगिन वाले पेज पे इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आईडी फिर से ओपन कर वापस से लॉगिन करने के बाद यहाँ देखिए पहले व्यू सेव वाले इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टिक कर देना। टिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपका पे पेमेंट एंड अपॉइंटमेंट इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। दोस्तों इसको थोड़ा सा बारीकी से आप समझिएगा। उसके बाद पहली बार तो हम पेमेंट कटाने के लिए यहाँ पे गए थे, अब हमको यहाँ पे ट्रैक पेमेंट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे स्टेटस इस पे करने के बाद यहाँ देखिए आपका पेमेंट अभी पेंडिंग है, इसको आप वेरीफाई कर देंगे। वेरीफाई करने के बाद उसके बाद वापस आपको देखिए यहाँ सर्विस के नीचे यहाँ पे व्यू से इस वाले ऑप्शन पे आ जाना। आने के बाद फिर यहाँ से टिक करना है। टिक करने के बाद पे एंड अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन पे आना है। उसके बाद यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक देना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए वापस दोस्तों आपको वही डेट सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे देखिए कैप्चा कोड डाल देंगे आप, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे कर देंगे। अब यहाँ से आपको डेट अपना सिलेक्ट करके इसको यहाँ पे अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। करने के बाद देखिए यहाँ पे आपके सामने प्रिंट एप्लीकेशन का फॉर्म आएगा। उसके बाद यहाँ पे आप नीचे जाके प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपका अपॉइंटमेंट बुक हो जाएगा। इस तरीके से आप अपना कंप्लीट पासपोर्ट बना सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और इसी तरीके के नए नए वीडियो जानने के लिए आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड।